इस ख़बर के प्रावज़क है श्रेक्रिशना यूनिवर्सिटी सागर रोट छतरपुर तोते में बस्ती है एक महिला की जान यह बात हम नहीं कह रहे बलकि जिलास्पताल में इलाज करा रही महिला खुद कह रही है और महिला का यह तक कहना है कि तोते को बचाने के चक्कर में हम छत से गिर गए मगर हमें उसका जराबी अफसोस नहीं है खुसी इस बात की है कि हमारे घायल होने से तोते की जान बच गई है मामला हम आपको बता दें छतरपुर जिले के बड़ा मलेरा थाना अंतरगत का है जहां पर नगर के बाड किरमांग तीन में रहने वाली 40 बरसी महिला छत पर अपने तोते को धूब दिलाने के लिए गई हुई थी तब ही अचानक पिंजरा सहे तोता गिरने लगा महिला ने जब इस बात को देखा तो यहां पे अपनी जान की परवा किये वगेर तोते को बचाने के चकर में छस से गिर गई और महिला को सर में गंबीर चोट आई है जिसका इलाज सबसे पहले सामोदाएक स्वास्त केंदर में कराये गया और उसके बाद डॉक्टरों ने उसे जिला अस्पताल में भरती कराये गया जानकारी का अनुसार यहां पे बड़ा मलेरा में रहने वाली 40 बरसी महिला सजन्तिबारी अपने पालतू तोते को धूब दिलाने के लिए छट पर गई हुई थी तभी तोता पिंजरा सहेत अचानक नीचे गिरता देखा गया औ और जिसके बाद महिला सजन्तिबारी ने तोते को बचाने के चकर में अपनी जान की परवा किये वगर ही छट से कून गई और तोते को सुरच्छित बचा लिया गया मगर यहां पे महिला को गंबीर चोट आई है जानकारी जो मिल रही है उसके अनुसार 10 से 12 फिट उचाई से महिला गिरी है जिसकी बज़े से उसके हाथ और पैर में भी कुछ चोटे आई हैं फैचर होने के कारण उसे जिला स्पताल में इराज कराने के लिए भरती कराया गया है इस पूरे मामले को लेकर घायल महिला क्या कहती है जरा यह भी सुन लीजिए जरा कि चालीज साँ पूराने तोते को भी सुना आपने महिला ने किस तरीके से बताया कि 40 साल पुराने तोते को बचाने के लिए हम अपनी जान दाओं पर लगा बैठे हैं और हमें इस बात का जराबी अपसोस नहीं है कि हमें चोट आई है बलकि खुसी इस बात की है कि हमारा तोता आज सुरक्षित है उदर इस पूरे मामले को लेकर महिला के बेटे का क्या कहना है यही भी सुन लीजिए तो सुना आपने महिला के बेटे का भी कहना है कि तोते को बचाने के चकर में मेरी मां चस से गिर गई है और उसका इलाज अब अस्पताल में किया जा रहा है तो देखा आपने किस तरीके से एक जीब को बचाने के चकर में महिला ने अपनी जान जो खिम में डाल दी और यहां पे पालतु तोते को सुरक्षिताज रखा गया है वर्दान एक्सप्रेस के लिए बड़ा मलेरा से राजाराम शाहू की रिपोर्ट